Hindi Sahitya quick revision with Aarti Sharma. दोस्तों, आपको मेरा चैनल पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, हमारा आज का विषय है रीति काल की रीति मुक्त श्रेणी, जिसका पार्ट वन हम करेंगे। चलिए शुरू करते हैं प्रश्न एक से। प्रश्न संख्या एक, रीति काल की रीति मुक्त श्रेणी में किन कवियों को स्थान दिया गया है? तो दोस्तों, रीति काल की रीति मुक्त श्रेणी में वे कवि जिन्होंने उस समय की रीति रूढ़ी के विरुद्ध आक्रोश व्यक्त कर, करते हुए रीति बंधन को अस्वीकार कर स्वच्छंद गति से अपने काव्य में प्रेम की पीर को अभिव्यक्त किया है। ठीक है, फिर से सुन लीजिए। रीति मुक्त श्रेणी में वे कवि आते हैं जिन्होंने उस समय की रीति रूढ़ियों के विरुद्ध आक्रोश व्यक्त करते हुए रीति बंधन को अस्वीकार कर स्वच्छंद गति से अपने काव्य में प्रेम की पीर को अभिव्यक्त किया है। प्रेम की पीर को, ठीक है, ध्यान रखिए, पीर मीन्स पीड़ा होती है, ठीक है। और रीति मुक्त श्रेणी में अधिकांश जो काव्य लिखा गया है, काव्य सृजन किया गया है, वो किससे संबंधित है? वियोग श्रृंगार से संबंधित है, ठीक है, याद रखिए। इसीलिए प्रेम की पीर की अभिव्यक्ति ज्यादा मिलती है। प्रश्न संख्या दो, रीति काल की रीति मुक्त श्रेणी के कवि कौन से हैं? तो देखते हैं कौन कौन से कवि हैं। घनानंद, सबसे पहले घनानंद, फिर आलम, शेख, ठाकुर बुंदेलखंडी, ठाकुर बुंदेलखंडी, बुद्धिसेन या बोधा आदि। फिर से सुनिए, घनानंद, आलम, शेख, ठाकुर बुंदेलखंडी, ठाकुर बुंदेलखंडी और बोधा यानी बुद्धि सेन, ठीक है। प्रश्न संख्या तीन, रीति काव्य में कौन सा रूप अपनाया गया है? तो दोस्तों मुक्तक, मुक्तक रूप अपनाया गया है रीति काव्य में। प्रश्न संख्या चार, रीति काल की सर्वाधिक व्यापक प्रवृत्ति कौन सी है? तो दोस्तों नायिका भेद और श्रृंगार रस विवेचन, नायिका भेद और श्रृंगार रस विवेचन रीति काल की सर्वाधिक व्यापक प्रवृत्ति है। प्रश्न संख्या पाँच, रीति मुक्त कवियों की प्रमुख विशेषताएं क्या हैं? तो दोस्तों प्रेम की पीर का अनुभव, एक पक्षीय प्रेम और प्रेमिकाएं ही काव्य की मूल प्रेरक शक्ति हैं। फिर से सुनिए, यहाँ पर विशेषताएं बतानी है। प्रमुख विशेषताएं रीति मुक्त कवियों की कौन सी हैं? तो देखते हैं, पहली है प्रेम की पीर का अनुभव किया है यहाँ के कवियों ने, एक पक्षीय प्रेम है और प्रेमिकाएं ही काव्य की मूल प्रेरक शक्ति रही हैं। यानी कि जो काव्य की रचना हुई है, जो काव्य सृजन हुआ है, वो प्रेमिकाओं को ही आधार बनाकर हुआ है। ठीक है, इसी वजह से क्या है कि रीति मुक्त काव्य हमारे लिए खास हो जाता है। ठीक, तो दोस्तों अभी हमने देखा प्रश्न पाँच, अब हम देखते हैं प्रश्न छः। आलम की श्रृंगार रस प्रधान रचना कौन सी है? तो दोस्तों आलम की श्रृंगार रस प्रधान रचना है माधवानल काम कंदला। माधवानल काम कंदला। ठीक है, तो ये आलम की रचना है और श्रृंगार रस प्रधान रचना है। ठीक है, याद रखिए। प्रश्न संख्या सात, आलमकृत माधवानल कामकंदला की भाषा क्या है? तो दोस्तों अवधी, अवधी भाषा में रचित है आलम की रचना माधवानल काम कंदला। प्रश्न आठ, आलमकृत सुदामा चरित। यहाँ पर आलम की अब दूसरी कृति आ गई है सुदामा चरित। इसमें किसकी कथा का वर्णन है? तो दोस्तों श्री कृष्ण के मित्र दरिद्र ब्राह्मण सुदामा की कथा का वर्णन है। किसमें? सुदामा चरित में। इसीलिए इस रचना का नाम भी सुदामा चरित है। ठीक है, तो श्री कृष्ण के मित्र कौन थे? दरिद्र ब्राह्मण सुदामा, उनकी कथा का वर्णन है सुदामा चरित में। और ये किसकी रचना है? आलम की रचना है। आलम किस श्रेणी के कवि हैं? तो रीति मुक्त श्रेणी के कवि हैं। ठीक है, प्रश्न संख्या नौ, आलमकृत श्याम सनेही। श्याम सनेही कैसा काव्य है? तो दोस्तों खंड काव्य। आलमकृत श्याम सनेही खंड काव्य है। प्रश्न संख्या दस, आलमकृत श्याम सनेही किस छंद में है? तो दोस्तों दोहा चौपाई छंद में। दोहा चौपाई छंद में है श्याम सनेही। किसकी रचना है? आलम की रचना है। इससे पहले हमने कौन सी पढ़ी? माधवानल कामकंदला, और कौन सी थी? सुदामा चरित। और तीसरी अब कौन सी है? श्याम सनेही। किसकी रचनाएं हैं? आलम की रचनाएं हैं। ठीक है, प्रश्न संख्या दस हम देख चुके हैं। अब हम देखेंगे प्रश्न संख्या ग्यारह, आलमकृत श्याम सनेही में किसका वर्णन किया गया है? तो दोस्तों रुक्मणी विवाह, रुक्मणी रुक्मिणी विवाह का की कथा का वर्णन किया गया है। किसमें? श्याम सनेही में। ठीक है, रुक्मिणी विवाह, रुक्मिणी कौन थी? श्री कृष्ण की पत्नी। ठीक है, प्रश्न संख्या बारह, आलमकृत आलम केली, आलम केली कैसा काव्य है? तो दोस्तों मुक्तक काव्य है। ठीक है, मुक्तक श्रेणी का काव्य है और मुक्तक काव्य है। ठीक, आलमकृत आलम केली याद रखिए। अगला प्रश्न है तेरह, आलमकृत आलम केली में किसका चित्रण है? तो दोस्तों आलमकृत आलम केली में नवोढ़ा, प्रौढ़ा, मानिनी, खंडिता आदि विभिन्न प्रकार की नायिका नायिकाओं की विभिन्न स्थितियों के मनोरम चित्रण के अतिरिक्त कृष्ण और गोपियों के प्रेम का चित्रण है। फिर से सुनिए, नवोढ़ा, प्रौढ़ा, मानिनी, खंडिता आदि विभिन्न प्रकार की नायिकाओं की विभिन्न स्थितियों के मनोरम चित्रण के अतिरिक्त कृष्ण और गोपियों के प्रेम का वर्णन है या चित्रण है किसमें? आलम केली में। ठीक है, और ये रचना भी आलम की है। प्रश्न संख्या चौदह, आलम केली में आलम और शेख दोनों के कई छंद किसको समर्पित हैं? तो दोस्तों आलम केली में आलम और शेख दोनों के छंद गंगा, पार्वती, शिव और राम को समर्पित हैं। फिर से सुनो, गंगा, पार्वती, शिव और राम को आलम केली में आलम और शेख दोनों के जो छंद हैं वो इन्हें समर्पित हैं। ठीक है, पंक्ति है दोस्तों, ध्यान से देखिए। प्रश्न पंद्रह, सीखी लीनी सीखी लीनो मीन मृग खंजन कमल नैन। सीखी लीनो मीन मृग खंजन कमल नैन, सीखी लीनो जस ओ प्रताप को कहानो है। सीखी लीनो जस ओ प्रताप को कहानो है। यह पंक्ति किस कवि की है? तो दोस्तों ठाकुर, ठाकुर की पंक्ति है सीखी लीनो मीन मृग खंजन कमल नैन, सीखी लीनो जस ओ प्रताप को कहानो है। ठाकुर बुंदेलखंडी। ठीक है, प्रश्न संख्या सोलह, ध्यान दीजिए। रीतिबद्ध कवि, रीतिबद्ध कवि घनानंद का जन्म कब हुआ था? तो दोस्तों सोलह सौ नवासी ईस्वी के आसपास, सोलह सौ नवासी ईस्वी के आसपास रीतिबद्ध कवि घनानंद का जन्म हुआ था। अगला प्रश्न है सत्रह, रीतिबद्ध कवियों से घनानंद का प्रेम कैसे भिन्न है? तो दोस्तों रीतिबद्ध कवियों से घनानंद का प्रेम इसलिए अलग है क्योंकि वह स्वानुभूत और रीति मुक्त है, यानी स्वानुभूति परक और रीति मुक्त है। ठीक है, यानी कि जो खुद पर बीती है, यानी कि प्रेम की पीर के कवि कहे जाते हैं घनानंद। ठीक है ना, क्योंकि उन्होंने जो कुछ महसूस किया वही सब उन्होंने अपने काव्य सृजन में प्रयोग किया। ठीक है, प्रश्न संख्या अठारह, घनानंद को किसका अवतार कहा जाता है? तो दोस्तों घनानंद को रस का साक्षात अवतार कहा गया है। रस का साक्षात अवतार घनानंद।
प्रश्न संख्या 19, ध्यान दीजिए। घनानंद को साक्षात रसमूर्ति किसने कहा है? तो दोस्तों आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने घनानंद को साक्षात मूर्ति कहा है, ठीक है, साक्षात रसमूर्ति कहा है, याद रखिए, ठीक। किसको? घनानंद को। अगला प्रश्न है 20, पंक्ति है, जरा ध्यान से सुनिए। प्रश्न संख्या 20, प्रेम मार्ग का ऐसा प्रवीण और धीर पथिक तथा जबादानी का ऐसा दावा रखने वाला ब्रज भाषा का दूसरा कवि नहीं हुआ है। घनानंद के संबंध में यह कथन किसका है? फिर से सुनिए, प्रेम मार्ग का ऐसा प्रवीण और धीर पथिक तथा जबादानी का ऐसा दावा रखने वाला ब्रज भाषा का दूसरा कवि नहीं हुआ है। घनानंद के संबंध में यह कथन किसने कहा है? तो दोस्तों रामचंद्र शुक्ल ने। रामचंद्र शुक्ल ने घनानंद के संबंध में यह कथन कहा है, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। प्रश्न संख्या 21, घनानंद को लाक्षणिक मूर्तिमत्ता और प्रयोग वैचित्र्य का कवि किसने कहा है? फिर से सुनिए, घनानंद को लाक्षणिक मूर्तिमत्ता और प्रयोग वैचित्र्य का कवि किसने कहा है? तो दोस्तों आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने घनानंद को लाक्षणिक मूर्तिमत्ता और प्रयोग वैचित्र्य का कवि कहा है। अगला प्रश्न है 22, वियोग श्रृंगार। वियोग श्रृंगार का प्रधान मुक्तक कवि कौन है? तो दोस्तों वियोग श्रृंगार के प्रधान मुक्तक कवि माने जाते हैं घनानंद, कवि घनानंद, ठीक है। मुक्तक काव्य की जब भी बात आती है ना, तो सबसे ज्यादा जिसका नाम लिया जाता है तो वो है कवि घनानंद। तो इनके संबंध में आप जितनी जानकारी हो सके आप एकत्रित कर लीजिए, ठीक है। इनसे संबंधित हमेशा परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न है 23, घनानंद की कृतियां किस भाषा में हैं? तो दोस्तों ब्रज भाषा में, ब्रज भाषा में है घनानंद की कृतियां, ठीक है, ध्यान रखिए। प्रश्न संख्या 24, ध्यान दीजिए जरा। घनानंद के जीवन की वह घटना कौन सी है जिसके फलस्वरूप इन्हें वैराग्य हो गया? वैराग्य हो गया और ये वृंदावन आकर भक्ति साधना करने लगे। तो दोस्तों प्रेयसी सुजान, जो कि एक वैश्या थी, ठीक है, प्रेयसी सुजान द्वारा इनके साथ विश्वासघात किया जाना, विश्वासघात किया जाना क्या था इनके जीवन की सबसे कैसी घटना थी, मतलब मार्मिक घटना कह सकते हैं इसको, ठीक है। तो सबसे मतलब ऐसी घटना जहाँ से कि मतलब इनका जीवन ही पूरा बदल गया, ठीक है। और ये कहाँ आ गए? वृंदावन आ गए और भक्ति साधना करने लगे। क्या था कि जिस राज्य में थे ना दरबारी कवि के रूप में, तो क्या था कि इन्होंने राजा की पीठ के, राजा की तरफ पीठ करके और सुजान की तरफ आंखें करके, ठीक है, संगीत किया था, ठीक है, जिसकी वजह से इन्हें देश निकाला मिल गया था। और ये कहाँ आ गए थे? वृंदावन आ गए थे। लेकिन ये जो प्रश्न है, कह रहे हैं कि विश्वासघात, तो विश्वासघात का मतलब ये था कि जब उन्हें देश निकाला दिया गया, ठीक है, तो यानी कि राज्य से जब बाहर किया गया पूरे, तो इन्होंने कहा कि सुजान को कि उनके साथ चलें, लेकिन सुजान ने उस समय मना कर दिया। तो उसी से आहत होकर, ठीक है, ये कहाँ आ गए? वृंदावन आ गए। और तब से ही इन्होंने सुजान को याद करके, ठीक है, अपनी कविताएं लिखी, अपने काव्य का सृजन किया, ठीक। तो इसीलिए और कहा जाता है कि अपने अंतिम क्षणों में भी, ठीक है, घनानंद ने किसको याद किया था? सुजान को याद किया था। तो ये बहुत ही मतलब अच्छा प्रसंग है और इनके बारे में जानेंगे तो आपको खुद ही चीज़ें रोचक पूर्ण लगने लगेंगी, ठीक है। तो आप अपना इंटरेस्ट बनाइए, चीज़ों को जानने की जिज्ञासा अपने अंदर उत्पन्न कीजिए, ठीक है। ऐसे ही चीज़ें नहीं समझ में आती, थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ती है, तो आप लोग भी करिए, ठीक। आगे देखते हैं। तो दोस्तों, रीति मुक्त श्रेणी के पार्ट वन के प्रश्न यहीं समाप्त होते हैं। इससे संबंधित अभी आगे और पार्ट आएंगे। तो दोस्तों, हमारा आज का वीडियो यहीं समाप्त होता है। अगर मेरे वीडियो आपको पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के नेक्स्ट नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों।